पवित्र घर चाहिए, पवित्र किचिन चाहिए, पवित्र मन चाहिए, पवित्र विचार चाहिए, पवित्र भावना होनी चाहिए आपके इर्द में, तब जाके थोड़ा बगवान की और आखे खोलते हो, यह चलने लगते हो कहिए, यह बगवान की विंडो आपकी और खु नहीं होता बरे विचारों में तो बुरे काम होते हैं बुरे भड़ उटे तो बुरे काम होते हैं कुब enforल उटे तो Neil Gittad Chen mantel को ς होटने जुब आपमा का वहाँ सुभावी नाम शब्द दिया है आपका ऑरिजंद स्वभाव आत्मा स्वरूप से जो स्वभाव है आत्मा का स्वभाव है उस परमिश्वर को प्रसंद करना शुद्ध कारी करना कि पापकारियों से बचना धर्म कारी करना पुर्ण कारी करना यह आत्मा का स्वभाव है भगवान की सेवा करना भगवान की सेवा भगवान सर्वत्र है आप थोड़ा सीखो तो कि भगवान की सेवा कैसे होती है आपके पड़ोस में कोई भूका बैठा है परिवार में अन्न नहीं है खाने को और आपके पास धन है और अन्न भी है क्या आप मदद नहीं कर सकते क्या उस उन लोगों में आप परमीश्वर को नहीं देख सकते उन लोगों के इर्दे में बैठे परमात्मा को नहीं देख सकते उनकी मदद करनी चाहिए मदद सब तो बनाया है लिए उनकी सेवा करनी चाहिए सारवदैन फूल से, मीठी बानी से, नजदीक बैठ करके, पानी पिला करके किसी भी रूप से, जहां भी आप सेवा करते हैं, वो भगवान की सेवा है कि बगवान सरवत्र व्यापत है, पेड़ों में भी किसी पौदे को आपके घर में पौदे होते हैं, उनको टाइम टू टाइम जल पिलाते हैं, वो भी भगवान की सेवा है अपने बच्चों को निलाते हैं निखारते हैं सुलाते हैं खिलाते हैं पिलाते हैं स्कूल बेजते हैं यह बगवान की सेवा है लिए बगवान को जान लो तब बगवान की सेवा है यही जाना कि यह मेरा बेटार मैं इसका बाप इसको पड़ा लिखा के बड़ा बनाऊंगा तो भगवान को आप नहीं पैचाने कभी भी एक प्रती शत्मी सर्वत सब के हिर्दे में भगवान बिराशते हैं हिर्दे से अर्जन तिष्टती स्प्राणी मात्र के हिर्दे में पेड़ पौदों के हिर्दे में भी भगवान बिराशते हैं किसी पौदे के पास भी आप किसी कीडे को भी मारो तो साइंटिस्ट ने प्रूब किया है कि वो पौदा काप जाता है हालांकि पौदे को आपने नुक्सान नहीं पहुचाया पौदे के नजदीक में एक कीडे को मारा तो भी वो पौदा काप जाता है वहां भी भाव है, वहां भी विचार है यह तमाम सरश्टी लेवद है जहां कोई मर रहा है, वहां कुछ हमारा मर रहा है इसको जानने के लिए आपकी भावना में शुदता चाहिए और भावना में शुदता तभी आती है तब हम शुद्द कारियों में उत्रें शुद्द शास्त्रों को पढ़ें शुद्ध के साथ बैठें, उटें तब आपकी भावना शुद्ध होती है उस परमेश्वर की सेवा है शुद्ध की सेवा करना शुद्धम शर्णम गच्चामी उस शुद्ध की शर्णम जाओ बुद्धम शर्णम गच्चामी उज बुद्धिमान की शर्ण में जाओ, जिसको परम ज्यान है, दम्मम शर्णम गच्छामी, उज धर्म की शर्ण में जाओ, धर्म क्या है? आपकी आत्मा का स्वभावी धर्म है, आपकी आत्मा का जो ओरिजिनल स्वभाव, पेम स्वरूपा, ज्यान स्वरूपा, आनंद स् औरिजिनल नेचर है आत्मा की उसकी शर्ण में जाओ ये कंटामिनेटेड कॉंशेसनेस लेकर के संसार में दुख पा रहे हो बार-बार जनमते हो मरते हो बीमारियों में सड़ते हो गड़ते हो अपमानित होते हो सारा कोड़ा करकर इकटा करते हो फिर त्याक के जाना भी पड़ता है इसको लिए उसकी शर्ण माने से आपकी अदोगती नहीं होती आप नीचे को नहीं गिरते हैं आप उपर को चड़ते हैं उपर को चड़ते हैं आप आनम्द की और चड़ते हैं ग्यान की और चड़ते हैं सच पूछो तो आप उस असली समराट की सीट को प्राप्त करने के लिए चड़ते हैं जिसको परम पद कहा है जिसको विश्णू पद कहा है जिसको अजर अमर पद कहा है वैकुंट जगत कहा है जहां आप परमानद हैं तो आप आनंद की खोज में लिए करेश्ट्र के टुकड़ों में आनंद मिलता है यह Ведь यह राव्स्व्भूरेस हो या एरोपलेण हो यह कुछ लेक्सस हो मरूर्श्रीज हो और नहीं इने में आनन्द नही मिलता है इनका इस्तेमाल करो लिए उस पर्मानंद को ना भूलो उस परमीश्वर को ना भूलो परमीश्वर की सेवा करने से आपको सुख मिलेगा परमीश्वर की सेवा से बंचित हो जाने से आपको दुख मिलेंगे कलिश मिलेंगे भटकोगे फसे रहोगे दल-दल में जनम मरण जरा बयादी जनम मरण जरा बयादी यह चक्कर लगते रहेंगे आप बार बार कर्मों से गिर जाओगे तो पशुजानूरों में फिर जनम होते जाएंगे कभी कुता, कभी गोड़ा, कभी गड़ा यह आत्मा अपनी कर्मों की अपनी भावना से आगी जाती है भावना गंदी है मलीन है तो मलीन इस्थान में जाके जन्म लेती है कौंशियसनेस को निखारना चाहिए शुद्ध करना चाहिए हमारी भावना शुद्ध होनी चाहिए प्यूरिफाई यौर कौंशियसनेस बाई चांटिंग भगवान का भगवान की कथा सुनने से आपको लाब मिलता है एरिंग मेडिटिशन स्तरवन कला जो है एक ध्यान की कला है और सबसे प्रथम और टॉप कला है कि एक मात्र भगवान की कथा वार्ता गलोडिफिकेशन कीर्तन सुनते सुनते आप भगवान की प्रेमी बन जाते हैं भगवान को प्राप्त कर लेते हैं सुनते सुनते सरवनम कीर्तनम विश्नो इस्मरणम पादसेवनम अर्चनम वन्दनम दाश्यम साख्यम आत्मिन वेदनम इनमें से कोई व्यक्ति एक को भी पूरी तरह से साध ले तो भगवान को प्राप्त कर लेता है व्यकुंट को प्राप्त कर लेता है परम आनंद को प्राप्त इटर्नल आनंद को प्राप्त कर लेता है इटर्नल पीस सदेव उसके पास होता है सरवणम सुनना कीरतनम भगवान को गलोरिफाई करना कीरतन करना उसका भगवान का सरवत्र वो है फूलों में कलीों में कोईलों में चिडियों में, बाजों में, सिंगों में, हिर्णों में, मचलियों में, मगरमच्चों हातियों में, गदों में, घोडों में, आप में, मोव में जमीन में, आसमान में सर्वत्र वो है, कन कन में भगवान है आप उनको आदर दीजिए, उनको प्रणाम कीजिए उनका पूजन कीजिए लोग पीपल का पूजन करते हैं पीपल ब्रक्ष का ये जान करके कि पीपल ब्रक्ष में भी विश्णु भगवान परमात्मा छुपे हुई है सत है अगर इतना जानते हैं तो पीपल का पूजन करने से पीपल को जल चड़ाने से खाद देने से पीपल को प्रेम देने से आपके उपर भगवान प्रसन्न होते हैं भगवान के कृपा आपको मिलती है इसमें संदे नहीं है जैसे किसान अपने खेत में खेती करता है और अपनी सबी फसल के पौधों को प्रेम करता है अवशी वो भगवान को ही प्रेम करता है लेकिन यदि अनकोश्यस है भगवत ग्यान नहीं है उसको तो फिर वो अपने अन्न की रक्षा करता है अपने पेट की रक्षा करता है भगवान की नहीं भगवान की सेवा नहीं करता और यदि किसान को ये ग्यान हो कि ये तमाम पहदों में वो परमात्मा समाहित देखिए कैसे लहरा रहा है सरसो फूल रही है सारी रसंद्र पीली होगी हे प्रभू तेरा इतना सुन्दर रहा पत्ते पत्ते में आप प्रभू आपकी अस्ताक्षर है आप बिराजे हुए है आपको मैं जल पिलाओं आपको खाट डालू आपकी रक्षा करूं जंगली जानवरों से बचाओं चोरों से बचाओं आपको प्रणाम करके जब पग जाए धान तो घर लाओं सबसे पहले आपको भोग लगाओं और परिवार को खिलाओं जो भी कुछ करूं शुद्धता से ये भगवान की भक्ती है भगवान की सेवा है भगवान का कर्म है भगवान के प्रसन्नता के लिए किया गया कर्म है ये भगवान की भक्ती है भक्त्यावाम अभी जानाती तो भगवान को तत्व से जान लेते हो जब पेड़ पौधों में पसु पक्षियों में नर्बानरों में देवी देवताओं में भगवान समाईत है तो क्या भगवान सर्वत्र नहीं है सर्वत्र है तो आपका इतना सुंदर रूप है इतनी सुंदर वसुंदरा है चांद तारे हैं सुंदर फल है बच्चे हैं सुंदर चिडिया है किलकारियां भरती हैं बच्चों की जमाते हैं कोई ले कूग रही हैं बागों में इन सबका रूप है कितने रूप वाने और इस बसुंदरा के इस धर्ती के बाद में कोई रूप ही नहीं है कोई ब्रह्मा नहीं है कोई विष्णु नहीं है कोई शीव नहीं है कोई दुरगा नहीं है आपकी प्रत्वि से हागे कुछ है ही नहीं तो आपके ज्ञान किवार बंद है कहिए कि आप अग्यान की तरह अग्यानी की तरह अंदेरे में बटक रहें मूर्ख की तरह अवजाननती मामु मूड़ा फिर उस परमिश्वर को कैसे पहचान होगी प्रत्वी से आगे किसी चीज़ को मानते ही नहीं यह तो सत्य की लिमिटेड हमारी अपूर्ण इंद्रियों से आखों से हमने नहीं देखा ब्रह्मा जी लिए शास्त्र इसका कतन कर रहे है, स्वयम कृशन कतन कर रहे है, बुद्ध कतन कर रहे है, गुर्णानक देव कतन कर रहे है, महाभीर स्वामी कतन कर रहे है, लौर्ड जीसस कतन कर रहे है, यह क्या सब जूटे हैं? या आपको ब्रहमित कर रहे है या आपको दोके में रख रहे है नहीं उन्होंने ये जाना है पहिचाना है देखा है चैतन महाप्रुभुजी दीवाने थे पागल थे मेरा भाई की तरह ही कृष्ण जी के प्रेम में तो उन्होंने कृष्ण को पहचाना हर अर नाम जपंत्या कच्छुन कहे जमकाल किच्छुन कहे जमकाल नानक मन तन सुखी रहे अंते मिले गो पाल गुर्णानक देवजी ने उबदेश किये संसार को अरे मन, हे संसारिक मन हे युनिवर्सल माइंड उस प्रभू को पहचानो प्रभू की सरन में आओ उनको रिजहाओ, उनको प्रेम करो पत्रम पुस्पम फलम तोयम जो कुछ भी तुमारे पास हो एक पत्ता हो, एक फूल हो एक फल हो कुछ भी नहीं जल तो होता होगा जल भी अरपन कर दो किसी प्यासे को जल इस भाव से पिला दो कि परमिश्वर मेरे द्वारे आया, जल पी रहा है मेरे हाथ से प्रणाम कर दो तो जल चाहे किसी ने भी पिया हो चाहे गदे ने भी पिया हो ओ जल परमिश्वर को प्राप्त होता है मेरे प्रेम भाव से बड़े भक्त के हाथ से यदि मुझे जल का ग्लास मिल्या पीने को तो उसको मैं पी लेता हूँ मैं स्विकार करता हूँ और ये साइंस भगवान की इतनी परम है कि आपने जिस भाव से वो जल प्रदान किया है किसी को पिलाया है वो परमिश्वर को प्राप्त हो जाता है यदि परमिश्वर भाव से आपने जल पिलाया है यदि कोई प्यासा होगा कोई प्राणी बेचारा कोई जीवात्मा कोई गदा गोडा या कोई भिकारी इस भाव से या मेरा अथिती इस भाव से फलाया तो ये अथिती और गदे गोड़े कोई प्राप्त होता है पर में इश्वर को नहीं आपके भाव की बात है सारी Atlantic Farm Cash & Carry Grand Opening Atlantic Farm Cash & Carry 114-15 Atlantic Avenue Regiment Hill New York तेरे किसे भी जानकारी लिए लिखे नमबरा ते काल करो Atlantic Farm Cash & Carry Regiment Hill कर दो में आपके जो भी थानकारी बात है कि प्राथना किसी भी अवस्था में जो तू मिटाना चाहे जीवन की त्रुशना जो तू मिटाना चाहे जीवन की त्रुशना सुबश्याम भूल बंदे क्रोशना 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 सुबश्याम भूल बंदे क्रोशना क्रोशना सुबश्याम भूल बंदे क्रोशना क्रोशना सुबश्याम भूल बंदे क्रोशना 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 सुबश्याम भूल बंदे क्रोशना क्रोशना रज़ कर देरिया जब सेजिए एड़ा देर जो कि अपने तन्हें तेरा देरिया जब सिर आगला देरी ले वालो देजिए है ने ददोर कि अन्हें ये तक झाया देर जगतीया है चोड़ दे भटकना दरदर तोड़ दे अहम का घेरा चोड़ दे अहम का घे साग।